हेलो दोस्तों, भारत के संबंध पड़ोसी देशों से ज़्यादा अच्छे नहीं चल रहे हैं। हाल ही में भारत नेपाल बॉर्डर डिस्प्यूट्स हुए, जो अभी यह डिस्प्यूट्स चल रहे हैं। अब भारत और चीन के रिश्तों में भी दरार आने लगे हैं। अभी भारत व चीन के बीच का मुद्दा है पैंगोंग सो झील। पैंगोंग सो लेक काफ़ी लंबी झील है और काफ़ी बड़ा हिस्सा बेसिकली चाइनीज़ टेरिटरी के अंदर आता है। यह झील लद्दाख में स्थित है तथा उन्नीस सौ बासठ भारत चीन युद्ध के बाद भारत ने अपना बहुत बड़ा हिस्सा गंवा दिया था, जो कि अब वह हिस्सा चीन के कब्जे में है। यह झील 135 किलोमीटर लॉन्ग है, जिसका महज 45 किलोमीटर हिस्सा इंडिया में है। इंडिया और भी बड़ा हिस्सा क्लेम करता है। चीन बोट्स के द्वारा अक्सर पैंगोंग सो झील में लाइन क्रॉस करके इंडियन टेरिटरी में घुसने की कोशिश करता है। china के पास सुपीरियर बोट्स है, जिसे रोकने के लिए इंडिया ने भी टेम्पा बोट्स खरीदे हैं। इसमें मशीन गन लगी रहती है, जिससे दुश्मनों को रोका जा सके। इंडिया china के बॉर्डर स्टैंड ऑफ को लेकर हाल ही में हाई लेवल आर्मी मीटिंग हुई थी, जिसमें दोनों देशों के लेफ्टिनेंट जनरल्स जो वहां तैनात है, उन्होंने आपस में बातचीत की थी। चीन गलवान वैली और पैंगोंग सो झील को क्लेम करता है। भारत चीन की हाई लेवल आर्मी मीटिंग में भारत ने इस मुद्दे पर कोई रिएक्शन नहीं दिया, क्योंकि चीन पूरी तरह से मान बैठा है कि गलवान वैली उसका है। इस मीटिंग के बाद इंडियन ओपोजिशन ने गवर्नमेंट से स्टेटमेंट मांगा और मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने मीटिंग के अगले दिन स्टेटमेंट जारी किया तथा मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने कहा कि दोनों देशों की आर्मी डिस्प्यूटेड एरिया से पीछे हट रही है और शांति बनी हुई है। चाइनीज़ गवर्नमेंट का भी स्टेटमेंट आया, उसमें चाइनीज़ गवर्नमेंट ने कहा कि हमें शांति बनाए रखनी चाहिए तथा साथ मिलकर काम करना चाहिए। china का कहना है कि गालवन रिवर वैली तो शुरू से ही हमारा है, आपके कभी थे ही नहीं, इसलिए ही china ने उसके ऊपर ऑटोमेटिकली क्लेम कर लिया है। china ने इंडिया के ऊपर आरोप लगाया कि आपने एक किलोमीटर लंबी सड़क बनाई है गालवन रिवर जंक्शन में, जो कि ईस्ट की ओर जा रही है, और आप इसी के ऊपर एक मेटल रोड बनाने वाले थे, इसलिए हमने इसको कैप्चर कर लिया था। यह सड़क इंडिया को बनानी इम्पोर्टेंट भी थी, क्योंकि अगर indian army को सप्लाईज पहुंचानी है तो यह सड़क बनानी काफ़ी इम्पोर्टेंट थी। यह सड़क डेमचुक से काराकोरम पास तक है। यह सड़क इंडियन टेरिटरी में आती है। अगर इस सड़क को china कैप्चर करता है तो हम अपनी आर्मी तक सप्लाईज नहीं पहुंचा पाएंगे। china ऑलरेडी पाँच किलोमीटर लंबी मेटल सड़क बना चुका है गालवन से शायोक रिवर तक। अगर वे इस कंस्ट्रक्शन को कंटिन्यू करते हैं तो जल्दी ही वे लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल को क्रॉस कर जाएंगे। gogra post को लेकर भी विवाद चल रहा है। चीन ने अपने सैनिक gogra post के पास तैनात कर दिया था। इंडियन गवर्नमेंट ने चीन से पूछा तो चीन ने कोई क्लियर जवाब नहीं दिया। चीन gogra post के पास सड़क कंस्ट्रक्शन कर रहा है, इसके बारे में भी चीन ने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया है। अगर हम इसे और चीज़ों से कनेक्ट करें जो सिक्किम में एक्टिविटी हुई नाकुला में और जो हर्षिल और लिपुलेखा में एक्टिविटी हो रही है नेपाल के द्वारा, अगर हम इन सब चीज़ों को कनेक्ट करें तो ऐसा लग रहा है कि china बेसिकली भारत के ट्रूप्स को डाइवर्ट करने की कोशिश कर रहा है और इसी बीच वो लद्दाख में काफ़ी एरिया कैप्चर करने की कोशिश कर रहा है और ऐसा लग भी रहा है कि वो इसमें कामयाब हो रहा है। इसी बीच चीन ने बातचीत के दौरान galwan velly में भारतीय सैनिकों पर अटैक किया। 16 जून को line of actual control Galwan valley में चीन और भारत के सैनिकों में आपसी झड़प हुए, जिसमें भारत के तीन सैनिक शहीद हुए हैं, जिसमें कि एक कर्नल भी इंक्लूडेड है। चीन को भी इसमें काफ़ी नुकसान हुआ है, लेकिन अब जो आंकड़े आ रहे हैं उसके अकॉर्डिंग 20 सैनिक भारत के शहीद हुए हैं और चीन के 43 सैनिक। चीन ने बहुत से line of actual control agreements को वायलेट किया है। उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ छियानवे और 2013 बॉर्डर एग्रीमेंट्स को china ने पूरी तरह वायलेट किया है। इन एग्रीमेंट्स में था कि अगर लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में कोई डिस्प्यूट होता है तो हम एग्रेसिव नहीं होंगे और कोशिश यही करेंगे कि हम लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल को जॉइंटली चेक करेंगे और डिटरमाइन करेंगे कि उसकी सेगमेंट क्या है और हम पीछे हट जाएंगे। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप भारत चीन बॉर्डर डिस्प्यूट समझ गए होंगे। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।